बिना पूछे कभी भी किसी भी वक्त किसी की फोटो खीचना गलत है या सही इन दिनों सोशल मीडिया पर ट्रेंडिंग बहस है बहस शुरू हुई आलिया भट की सोशल मीडिया पर वारिल हुई प्राइवेट पिच्चर से आलिया की घर की बालकनी से खीची हुई पिच्चर टॉक अफ़ टाउन मन गई है क्योंकि इस पिच्चर को लेकर आलिया भट ने पैप पर काफी नाराज की जाहिर की और साथ ही पुलिस कंप्लेंड करने की धमकी भीदे डाली आलिया ने सोशल मीडिया पर मुंबली पुलिस को टाक करते हुए एक पोस्ट शेर किया और उस पर लिखा कि ये मेरी प्राइविसी में दखल है आलिया के सपोर्ट में अनुशका शर्मा, करन जोहर, अरजुन कपूर और बॉलिवूर के कई सेलेप्स उतर आए और इस बात को लेका सोशल मीडिया पर पेपराजी को जम कर लताड़ा, अब इस पूरे मसली को लेका सोशल मीडिया पर जंग छड़ गई है, कुछ लोग पेपराजी को अपने हद में रहने को कह रहे हैं, तो कुछ लोगों का मानना है कि पेपराजी तो सिर्फ अपना काम कर रही है, वह वाक्या हुआ एक इवेंट के दौरान जब मीडिया ने उनसे इस मामले में सवाल किया तो आक्टरस ने कहा कि मुझे तो मीडिया नहीं बनाया है उन्होंने ही मुझे लाइम लाइट दी ऐसे में तो मैं सिर्फ उनकी इज़त ही करूंगी लेकिन आप ट्रोलिंग के बारे में बात कर रहे हैं तो मैं कुछ नहीं बोलना चाहती शिनाज का ये क्लिप सोशल मीडिया पर अब इन दिनों खूब वाइरल हो रहा है शिनाज ने जो मीडिया क्ले कहा उससे उनके फैंस काफे खुश है शिनाज गिल की यही साथ की उनके फैंस को काफी पसंद है बात करें शिनाज गिल के वर्क फ्रंट की तो जल्ड ही आपको शिनाज गिल सेवेंटी में के परदे पर सलमान खान के साथ दिखाई देंगी शेनास गिल सलमान खान के फिल्म किसी का भाई किसी की जान से बॉलिवोर में डेब्यू करने वाली है फिल्म इसी साल इद पर रिलीज होने वाली है वह आज कल आक्ट्रेस अपना शो देसी वाइब स्विज शेनास गिल भी होस्ट कर रही है जहां मैं सितारों के साथ खूब गुफ्तगू करती हुई नजर आ रही है आपको शेनास गिल कितनी पसंद है हमें कमेंट सेक्शन पर लिख कर जरूर बताईएगा और हाँ ये बढ़ते पैपराजी कल्चर को लेकर आप क्या कहेंगे ये भी राय हमें कमेंट सेक्शन पर लिख कर जरूर बताए